अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जब हम अपने आप से इस बारे में बात करते हैं कि हम अपने आप से मुख्तलिफ़ सिचुएशंस में क्या बिहेवियर एक्सपेक्ट करते हैं, तो दरअसल हम एक फ़िलोसॉफ़िकल डायलॉग में होते हैं अपने आप के साथ कि वो क्या स्टैंडर्ड्स हैं बिहेवियर के जो हम अपने लिए कायम करना चाहते हैं और उनको अपहोल्ड करना चाहते हैं। बेसिकली तमाम इंसान जो हैं वो हर वक्त अपने जहन में कुछ ना कुछ Ethics जो हैं वो तय कर रहे होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम अपनी फैमिली, अपने फ्रेंड्स के साथ ट्रूथफुल, ट्रू रहना चाहते हैं। एज एन एंटरप्रेन्योर हम अपने क्लाइंट्स, अपने कस्टमर्स, अपने बेनिफिशरीज़ और जो मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ ऑनेस्ट रहना चाहते हैं। हम लोगों की इज़्ज़त करते हैं, हम उनके मसाइल को तहकीर की निगाह से नहीं देखते और हम अपने आप के साथ कुछ एक तरह से हम डिसीजंस करते हैं कि हम क्या करेंगे मुख्तलिफ़ सिचुएशंस में और क्या नहीं करेंगे। इसका मतलब है कि एंटरप्रेन्योर होना और ख़ास तौर पर Social Entrepreneurship होना जो है उसमें सक्सेस सिर्फ एक मिशन और उसकी ग्रोथ या इम्पैक्ट नहीं है। Social Entrepreneurship में सक्सेसफुल होने का मतलब जो है वो कई चीज़ें हो सकता है। मसलन respecting the rights of your clients, respecting the rights of beneficiaries, being honest to your partners, और इस तरह से आप कई और डिसीजन कर सकते हैं कि किस तरह से आपने अपने सोशल वेंचर को लेके चलना है। ये जो आपकी अपने आप से एक्सपेक्टेशन है कि आप अपने क्लाइंट्स की इज़्ज़त करेंगे, आप अपने बेनिफिशरीज़ के प्रॉब्लम को तहकीर की नज़र से नहीं देखेंगे, आप ऑनेस्ट ट्रांजैक्शंस करेंगे, आप अपने पार्टनर्स को धोखा नहीं देंगे, ये सारी चीज़ें जो हैं ये हम Ethics इनको कहते हैं। Ethics के स्टैंडर्ड इस्टेब्लिश और मेंटेन करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप एक कॉन्शियस लेवल पे कोई अपने लिए गाइडलाइंस डेवलप करें या डिटरमिन करें। हम सब इंसान जिस भी किसी moral, cultural, religious belief system को फॉलो करते हैं, डेफिनेटली दुनिया में कहीं भी जो भी कोई ऐसा सिस्टम है उसमें respect, integrity, dignity, honesty, empathy, इस तरह के बहुत सारे करेक्टरिस्टिक शामिल हैं। तमाम रिलीजन जो हैं वो दूसरे इंसानों के फेलो बीइंग्स जो हैं उनको रिस्पेक्ट करने, उनकी डिग्निटी जो है उसको मेंटेन करने की तालीम देते हैं। तमाम कल्चरल कोड्स जो हैं वो इंसानों को वैल्यू करते हैं, उसमें ऑनेस्टी को अप्रिशिएट किया जाता है। इसी तरह और अगर आपका कोई सिस्टम ऑफ बिलीफ्स है वो आपको उसके बारे में गाइड करता है कि आपके नज़दीक बेहतर या अच्छा बिहेवियर जो है या बिहेवियर का स्टैंडर्ड, एथिकल स्टैंडर्ड क्या है।
और ज़रूरी भी नहीं है कि आप कोई ख़ास जो रिलीजियस सिस्टम या कल्चरल सिस्टम ऑफ बिलीफ्स या सोशल सिस्टम ऑफ बिलीफ्स जो है उसको फॉलो करें, उसको सब्सक्राइब करें। सिंपली बीइंग ह्यूमन, ये इंसान की इंस्टिंक्ट में है कि वो अच्छी चीज़ों के लिए स्ट्राइव करता है, एफर्ट करता है। बीइंग सोशल एंटरप्रेन्योर ये थोड़ा सा जो एफर्ट है वो ज़्यादा हो जाती है। उसकी दो वजूहात हैं। एक, सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो बेसिकली इंसानों को सर्व करने की, माशरे को बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरे, सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो बिज़नेस की टेक्निक्स इस्तेमाल कर रहे हैं और कुछ अर्सा पहले तक बिज़नेस जो है उसमें Ethics उस हद तक इन्वॉल्व नहीं थे जैसे बाज़ दूसरे प्रोफेशंस में। बाज़ प्रोफेशंस मसलन मेडिकल है या लॉ है, उनमें प्रोफेशंस के कोड ऑफ Ethics हैं जो पूरी दुनिया में फॉलो किए जाते हैं। बाज़ औक़ात कंट्री वाइज, सोसाइटी वाइज उनको अडेप्ट ज़रूर किया जाता है, लेकिन हर प्रोफेशन के ख़ास तौर पर जो ह्यूमन बीइंग से रिलेटेड प्रोफेशंस हैं उनके कोड ऑफ Ethics हैं। बिज़नेस में भी सूरत हाल बदल रही है। एंटरप्रेन्योर्स जो हैं, ख़ास तौर पर सोशल एंटरप्रेन्योर्स, वो अपने आप को एक, उनकी रेपुटेशन जो है वो इंटेग्रिटी की रेपुटेशन चाहते हैं। इंटेग्रिटी से मुराद है what we say and what we do, उनके दरमियान एक अलाइनमेंट हो। ऐसे नहीं हो सकता कि आप कुछ और कहें और करें कुछ और। आप प्रोमिसेस अपने क्लाइंट से, अपने बेनिफिशरी से किसी और चीज़ का करें और आप डिलीवर कुछ और कर रहे हों। इस तरह से एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो हो नहीं सकती। आप अपने बिज़नेस को आगे नहीं बढ़ा सकते क्योंकि ट्रस्ट का जो रिलेशनशिप है वो किसी भी किस्म की एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी के लिए ज़रूरी है, ख्वाह वो फॉर प्रॉफिट हो, ख्वाह वो नॉन फॉर प्रॉफिट हो। हर दो सूरतों में आपके कस्टमर्स, आपके क्लाइंट्स एक्सपेक्ट करते हैं कि जो आपने कहा है, जो आप प्रॉमिस कर रहे हैं, वही डिलीवर करेंगे। मुख्तसर यह कि Ethics जो है वो कोई रिलीजियस, मॉरल या कल्चरल डिस्कशन नहीं है। बेसिकली एंटरप्रेन्योरशिप की दुनिया में ये एक रियलिटी है। दुनिया की जो वर्ल्ड्स मोस्ट एथिकल कंपनीज़ पर रिसर्च की जाती है उसमें बाकायदा एविडेंस सामने आया है कि जो कंपनीज़ एथिकल स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करती हैं, लॉन्ग टर्म में उनकी जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है वो बेहतर होती है। सो मच सो कि बाज़ सर्वेज़ में कंपनीज़ की जो साल के शुरू में एक्सपेक्टेशन थी, जो एथिकल बिहेवियर वाली कंपनीज़ हैं उनमें एट परसेंट उनकी परफॉर्मेंस जो है वो ज़्यादा रही। इसका मतलब ये है कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स ना सिर्फ ओब्लाइज्ड हैं, ना सिर्फ पाबंद हैं कि being social, working with human beings, वो एंटरप्रेन्योरियल जो है वो ऑनेस्टी और इंटेग्रिटी को मेंटेन रखें, बल्कि वो अपनी ग्रोथ के लिए, इम्पैक्ट और अपनी वैल्यू एडिशन के लिए भी अगर एथिकल कंडक्ट करेंगे तो उनकी परफॉर्मेंस बेहतर होगी। Thank you.